अस्सलाम वालेकुम। chapter no 11 heat चल रहा है हमारा, और आज का जो हमारा टॉपिक है वो anomalous expansion of water है, और इसे हम एबनॉर्मल बिहेवियर ऑफ वाटर भी बोलते हैं। एबनॉर्मल इसलिए कि हमने जितने भी कॉन्सेप्ट्स पढ़े हैं पीछे thermal EXPANSION के अंदर, वाटर temperature की एक मखसूस रेंज है जिसके ऊपर बिल्कुल अपोजिट, बिल्कुल अगेंस्ट चला जाता है उन सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स के। तो ये एक बिल्कुल अजीब सी प्रॉपर्टी है जो वाटर एग्जिबिट करता है, और इसके पीछे reason क्या है, यानी कि ये प्रॉपर्टी वाटर के पास क्यों होती है अगर नेचुरली देखा जाए, यानी कि कुदरत ने ये प्रॉपर्टी वाटर को क्यों दी है, तो इसका जवाब हमें इसके इफ़ेक्ट्स के अंदर मिलेगा। जब हम इसके इफ़ेक्ट्स पढ़ेंगे हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर, तो तब उसके अंदर हमें ये जवाब मिलेगा कि कुदरत ने ये वाली प्रॉपर्टी जो है वो सिर्फ वाटर के अंदर क्यों रखी है। और अगर साइंटिफिकली बात की जाए कि ये जो anomalous EXPANSION होता है ये वाटर के अंदर क्यों होता है, तो उसके पीछे जो जवाब है वो हमारे पास हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। और ये जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है इसकी डिटेल हमें फर्स्ट ईयर के अंदर मिलेगी, फर्स्ट ईयर केमिस्ट्री के अंदर चैप्टर नंबर 2 या 3 जो उसका केमिस्ट्री का है हमारे पास, वो इसकी डिटेल देता है कि जो anomalous EXPANSION है आ, इसके पीछे जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है वो किस तरह से काम कर रही होती है। हम फ़िलहाल यहाँ पे इतनी ज़्यादा डिटेल के अंदर नहीं जाएंगे, आ, सिर्फ और सिर्फ इसको पढ़ेंगे और स्टडी करेंगे कि ये है क्या और इससे जो है वो इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर। तो सबसे पहले तो इसकी डेफिनेशन, कि इसकी डेफिनेशन क्या है उसके अंदर इसको पूरे के पूरे को समझ लेंगे। आ, और साथ ही साथ एक एक्सपेरिमेंट था जो होप्स एक्सपेरिमेंट के नाम से आपकी बुक के अंदर मौजूद है। हम इसको यहाँ पे स्टडी नहीं करेंगे या इसको परफॉर्म नहीं करेंगे, बल्कि इससे रिलेटेड या इसी से मिलती जुलती एक एग्जांपल है आ, जो कि इसी को जो है वो रिप्रेजेंट कर रही है या फिर इसी से रिलेटेड है। हम उसको यहाँ पे देख लेंगे और वो एग्जांपल देखने के बाद ये एक्सपेरिमेंट खुद ब खुद जो है वो समझ में आ जाएगा। आ, फिर अगर आप इंटरेस्टेड हुए तो इसकी जो वर्डिंग है वो बुक से पढ़ सकते हैं, आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। तो सबसे पहले डेफिनेशन, फिर होप्स एक्सपेरिमेंट से ही मिलती जुलती एक एग्जांपल जिससे समझ में आएगा कि ये anomalous EXPANSION जो है वो किस तरह से वाटर के अंदर होती है। और सबसे आखिर में जो इसके इफ़ेक्ट्स हैं हमारे पास anomalous EXPANSION के हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर, वो पढ़ेंगे। तीन हमारे पास इसके इफ़ेक्ट्स हैं जो बुक के अंदर मेंशन है, तो तीन इफ़ेक्ट्स पढ़ेंगे सबसे आखिर में। उससे पहले होप्स एक्सपेरिमेंट से मिलती जुलती एक हमारे पास एग्जाम्पल है, उसको डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले इसकी डेफिनेशन है, यानी कि इसको डिफ़ाइन करेंगे कि anomalous EXPANSION असल में होता क्या है। और ये टॉपिक पढ़ने के बाद आ, कुछ ऐसे scientific रीजंस हैं, कुछ ऐसे scientific questions हैं जिनका जवाब हमें मिलेगा, और उनमें से कुछ reason जो है वो आ, पेपर के अंदर भी पूछे जाते हैं। सबसे पहला जो हमारे पास सवाल है वो ये है कि जो हमारे पास एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं एक्सट्रीमली कोल्ड वेदर के अंदर, यानी कि बहुत ही ज़्यादा ठंडे इलाकों के अंदर जो हमारे पास एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, पानी के अंदर रहने वाले जो हमारे पास जानदार होते हैं, एनिमल्स होते हैं, वो किस तरह से सर्वाइव कर रहे होते हैं पानी के अंदर। तो उसके पीछे जो reason है वो यही आ, हमारे पास जो इसकी एग्जांपल है वो, और इसके इफ़ेक्ट्स के अंदर पहला जो इफ़ेक्ट है एक्वेटिक एनिमल्स के ऊपर ही है, तो इसके अंदर उसका जवाब मिलेगा। और जो दूसरा scientific क्वेश्चन है या scientific reason है वो इस तरह से है कि असल में हमारे पास जो सॉलिड्स होते हैं उनकी डेंसिटी ज़्यादा होती है लिक्विड्स के मुकाबले में। डेंसिटी जो कि हमने पढ़ी थी, डेंसिटी क्या थी कि मास पर वॉल्यूम, और इसके अंदर वॉल्यूम और डेंसिटी का आपस में इन्वर्स रिलेशन है, यानी कि वॉल्यूम जितना ज़्यादा कम होगा डेंसिटी उतनी ज़्यादा बड़ी होगी, वॉल्यूम जितना ज़्यादा होगा हमारे पास जो डेंसिटी है वो उतनी ज़्यादा कम होगी। तो हमने स्टेट्स ऑफ मैटर के अंदर ये देखा था कि जो लिक्विड होते हैं, लिक्विड के अंदर जो हमारे पास मॉलिक्यूल्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस पे होते हैं सॉलिड्स के मुकाबले में, यानी कि कुछ डिस्टेंस पे होते हैं। तो अगर हम लिक्विड लें तो इसका मतलब वो ज़्यादा जगह घेरेगा क्योंकि जो उसके मॉलिक्यूल्स हैं वो थोड़े थोड़े डिस्टेंस के ऊपर हैं, और जो सॉलिड होते हैं उनके मॉलिक्यूल्स टाइटली पैक्ड होते हैं लिक्विड्स के मुकाबले में, तो इसका मतलब ये कम जगह घेरेंगे, और कम जगह घेरने का मतलब कि इनका जो वॉल्यूम है वो कम होगा। तो कम वॉल्यूम का मतलब कि डेंसिटी ज़्यादा है, यानी कि जो सॉलिड्स हैं उनकी डेंसिटी ज़्यादा होनी चाहिए। और इसी तरह जो हमारे पास लिक्विड होते हैं, चूँकि इनके मॉलिक्यूल्स के दरमियान जो जगह होती है वो ज़्यादा ज़्यादा होती है, तो इसी वजह से जो लिक्विड्स की डेंसिटी होती है वो सॉलिड के मुकाबले में कम होती है। लेकिन अगर आप वाटर की एग्जांपल लें या वाटर को लें तो इसकी डेंसिटी निकालें आप आइस की, आइस क्योंकि एक सॉलिड है जो कि वाटर की ही एक फॉर्म है, स्टेट है, और लिक्विड लें, पानी लें, तो आप ये देखेंगे कि जो हमारे पास आइस है इसकी डेंसिटी कम है और जो लिक्विड है इसकी डेंसिटी ज़्यादा है। तो ऐसा कैसे? असल में तो ये होता है कि जो हमारे पास सॉलिड्स होते हैं इसकी डेंसिटी ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि वो सॉलिड है, अब उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो टाइटली पैक्ड हो चुके हैं, और जो लिक्विड है उसके मॉलिक्यूल्स थोड़े थोड़े डिस्टेंस के ऊपर है, यानी कि इसका जो वॉल्यूम है वो हमारे पास ज़्यादा है। तो वॉल्यूम ज़्यादा होने का मतलब कि डेंसिटी जो है वो कम होनी चाहिए। लेकिन अगर आप लोग सर्च करेंगे या देखेंगे तो हमारे पास जो सॉलिड आइस है या आइस का एक क्यूब है, और इसी को अगर आप पानी की फॉर्म के अंदर ले लें, लिक्विड की फॉर्म के अंदर ले लें, तो लिक्विड की जो डेंसिटी होगी वो ज़्यादा होगी और जो ये इस आइस क्यूब की डेंसिटी होगी ये कम होगी। यानी कि जो हमारे पास सॉलिड वाटर होता है, आइस होता है, इसकी डेंसिटी कम होती है और जो लिक्विड पानी होता है इसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है। तो ऐसा क्यों होता है?
तो इसका जवाब भी हमें ये anomalous EXPANSION का जब हम लोग ये वाली एग्जांपल पढ़ रहे होंगे या फिर इसकी जो हम डेफिनेशन है वो पढ़ रहे होंगे तो उसके अंदर मिलेगा। ये दोनों questions को जो है वो हम लोग यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करेंगे, इसकी डेफिनेशन और इसकी इस examples के साथ। तो स्टार्ट करते हैं हम anomalous EXPANSION की डेफिनेशन के साथ और देखते हैं कि असल में anomalous EXPANSION होती क्या है। मोस्ट ऑफ WATER, जी, तो ये हमारे पास anomalous EXPANSION की डेफिनेशन है, अ, जो कि हमें क्या बता रही है कि most of the liquids expands on heating. हमने जितने भी कॉन्सेप्ट्स पढ़े, अ, EXPANSION इन लिक्विड्स को देखा, तो उसके अंदर ये देखा कि हमारे पास काफ़ी सारे यानी कि मोस्ट तकरीबन सभी जो लिक्विड्स होते हैं वो एक्सपेंड करते हैं heating करने पे, यानी कि हम heat देंगे उस लिक्विड को तो वो एक्सपेंड होगा, हमने अभी तक ये पढ़ा। एंड कॉन्ट्रैक्ट ऑन कूलिंग, यानी कि जब उसको कूल करेंगे, उनका temperature डिक्रीज़ करेंगे तो वो कॉन्ट्रैक्ट होंगे। और यही हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं कि temperature दो इंक्रीज़ करोगे, heat दोगे तो चीज़ जो है वो एक्सपेंड होगी, और अगर temperature जो है वो कम करोगे यानी कि कूल करोगे उस चीज़ को तो वो कॉन्ट्रैक्ट होगी। और सारे के सारे लिक्विड्स जितने भी थे हमारे पास, हमने उनके अंदर यही चीज़ देखी, यही प्रॉपर्टी देखी। But when water is heated from 0 degree Celsius to 4 degree Celsius, लेकिन जब हम WATER को, पानी को heat करते हैं 0 डिग्री सेल्सियस से लेकर 4 डिग्री सेल्सियस तक, यानी कि 0 डिग्री सेल्सियस से 4 डिग्री सेल्सियस तक जब हम WATER को heat करते हैं तो हम लोग क्या देखते हैं, एक बिल्कुल ही एबनॉर्मल सा बिहेवियर देखते हैं WATER का। और वो क्या होता है, असल में क्या होना चाहिए कि हम 0 डिग्री सेल्सियस से 4 डिग्री सेल्सियस तक जा रहे हैं, यानी कि temperature इंक्रीज़ कर रहे हैं, यानी कि heat दे रहे हैं पानी को, तो इसको एक्सपेंड करना चाहिए, यानी कि इसके temperature इंक्रीज़ हो रहा है, इसको हम लोग heat कर रहे हैं, heating के ऊपर EXPANSION आनी चाहिए इसके अंदर। बट होता क्या है कि it contracts instead of expanding. ये क्या करता है, ये बिल्कुल अपोजिट जाता है, अगेंस्ट जाता है, ये हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट करता है इस मखसूस temperature के ऊपर। अगर आप 0 डिग्री सेल्सियस से 4 डिग्री सेल्सियस तक पानी को heat देंगे तो बजाय ये एक्सपेंड होने के कॉन्ट्रैक्ट होगा। और इसी तरह and expands when cool down from 4 degree Celsius to 0 degree Celsius. और इसी तरह जब आप 4 डिग्री सेल्सियस से, अ, 0 डिग्री सेल्सियस तक जा रहे होगे, यानी कि जब इसकी, इसका temperature गिरा रहे होगे, इसको कूल कर रहे होगे 4 डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस तक, तो होना क्या चाहिए कि इसे कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, क्योंकि हम लोग heat जो है वो निकाल रहे हैं, अ, उस लिक्विड में से या उस पानी में से, यानी कि उसका temperature जो है वो डिक्रीज़ कर रहे हैं। तो हमने क्या पढ़ा है कि temperature डिक्रीज़ करने पे चीज़ें कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, लेकिन पानी के साथ ऐसा नहीं है। इस temperature के ऊपर, इस temperature की रेंज के ऊपर पानी क्या करता है कि एक्सपेंड करता है।
और यही जो हमारे पास इर्रेगुलर EXPANSION है और यही जो हमारे पास ANOMALOUS BEHAVIOUR है पानी का, या फिर अजीब सी प्रॉपर्टी है जो पानी के पास मौजूद है, जो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से फोर डिग्री सेल्सियस तक जो है ये एग्जिबिट करता है और इसके बाद ये सही हो जाता है, मतलब नॉर्मली बिहेव करता है। फोर से आगे अगर आप पानी को heat करोगे तो ये नॉर्मली एक्सपेंड करेगा, और अगर फोर से आगे मतलब जितने भी temperature पे हो आप इसका जो temperature वो डिक्रीज़ करोगे तो ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा। लेकिन फोर से ज़ीरो तक और ज़ीरो से फोर तक ये एक ऐसा, आ, हमारे पास रेंज है temperature का, यानी कि ये एक ऐसी स्पेसिफिक हमारे पास रेंज है temperature की कि जिसके ऊपर पानी, आ, एबनॉर्मली बिहेव करता है। और इसी इरेगुलर EXPANSION OF WATER को हम कहते हैं ANOMALOUS EXPANSION OF WATER। तो हमने जितने भी पीछे कॉन्सेप्ट्स पढ़े, आ, ये टोटली उसके अगेंस्ट जा रहा है। ये सिर्फ ज़ीरो से लेकर फोर तक होता है पानी के अंदर, और इसके पीछे reason क्या है, वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग का है। आ, हम उसकी डिटेल के अंदर अभी फ़िलहाल नहीं जाएंगे, आ, क्योंकि वो इस लेवल तक या इस आपके कोर्स के अंदर मौजूद नहीं है। फर्स्ट ईयर केमिस्ट्री के अंदर इसका आपको reason मिलेगा। शॉर्ट के अंदर ये है कि जो ये temperature होता है इसके ऊपर हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल हो जाती है, तो इसलिए ये एबनॉर्मल बिहेवियर उसके अंदर, आ, नज़र आता है हमारे पास वाटर के अंदर। अभी सिर्फ हमने ये समझना है कि ज़ीरो से फोर तक जाओगे तो जो हमारे पास वाटर है वो कॉन्ट्रैक्ट होगा, यानी कि उसकी जो हमारे पास उसका जो वॉल्यूम है वो डिक्रीज़ होगा। और अगर आप फोर डिग्री सेल्सियस से ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे जाओगे, temperature अगर आप डिक्रीज़ करोगे तो हमारे पास जो वॉल्यूम है वाटर का वो बढ़ जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा, यानी कि एक्सपेंड हो जाएगा। यहाँ पे लिख भी दो कि जो कॉन्ट्रैक्शन है, आ, वो हमें क्या बताती है, decrease in volume, decrease in volume. और जो हमारे पास EXPANSION है वो क्या बताती है कि इंक्रीज इन वॉल्यूम। तो ये ANOMALOUS EXPANSION थी। अब अगर इसकी एग्जांपल के ऊपर जाएं उस होप्स लॉ को समझने के लिए या उस होप्स एक्सपेरिमेंट को समझने के लिए कि और नेचुरली भी, आ, जो ये हमारे पास पानी है ये किस तरह से बिहेव करता है, तो उस एग्जांपल से जो है वो आसानी से समझ में आ जाएगा। और उसके बाद अगर आप लोग इंटरेस्टेड हुए तो आप उसकी वर्डिंग या फिर उस एक्सपेरिमेंट को अपनी बुक से भी जो है वो रीड कर सकते हो या फिर स्टडी कर सकते हो। काफ़ी आसान वर्डिंग उसके अंदर इस्तेमाल की गई है और बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह हम लोग यहाँ पे एग्जाम्पल करने वाले हैं। तो इस एग्जाम्पल को समझने के लिए, आ, सबसे पहले तो आपको डेंसिटी को जहन में रखना पड़ेगा, क्योंकि ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स होने वाली है चीज़। डेंसिटी को आपको जहन में रखना पड़ेगा कि जो हमारे पास डेंसिटी है वो मास पर वॉल्यूम के इक्वल है, यानी कि एक यूनिट वॉल्यूम के अंदर कितना मास आ रहा है। और सिर्फ ये जहन में रखना पड़ेगा कि जो वॉल्यूम है और जो डेंसिटी है ये दोनों आपस में इन्वर्स रिलेशन के अंदर है, यानी कि इन दोनों का जो आपस में रिलेशन है वो इन्वर्स है। इन्वर्स रिलेशन का मतलब क्या कि अगर हमारे पास वॉल्यूम इंक्रीज़ होगा तो जो डेंसिटी है वो डिक्रीज़ होगी, यानी कि जितना ज़्यादा वॉल्यूम डेंसिटी उतनी ज़्यादा कम, और जितना ज़्यादा हमारे पास जो है, जितनी ज़्यादा कम हमारे पास वॉल्यूम होगा, यानी कि वॉल्यूम अगर डिक्रीज़ हो रहा है तो उसका मतलब कि डेंसिटी जो है वो बढ़ रही है। वॉल्यूम के डिक्रीज़ होने से डेंसिटी जो है वो बढ़ रही है। तो ये वाली चीज़ जो है वो आपको जहन में रखनी है कि वॉल्यूम और जो डेंसिटी है हमारे पास, आ, इसका आपस में इन्वर्स रिलेशन है। तो स्टार्ट करते हैं वो वाली एग्जांपल और देखते हैं कि आ, ये जो पानी है आ, वो किस तरह से बिहेव करता है। तो एग्जांपल उसकी कुछ इस तरह से है कि फ़र्ज़ करो कि हमारे पास एक लेक है, एक झील है, या फिर कोई एक हमारे पास जो है वो बर्तन है इस तरह का। इसको हम लेक की तरह की बना रहे हैं ताकि नेचुरली या फिर डेली हम लोग जो देखते हैं चीज़ें उसकी तरह की जो है हमें एक एग्जांपल मिल जाए और हमें ज़्यादा आसानी से समझ में आ जाए। तो इसके अंदर हमारे पास एक लेक है जिसके अंदर पानी मौजूद है, या फिर यहाँ से यहाँ तक ये लेक जो है ये भरी हुई है पानी से, ये वाटर है। और फ़र्ज़ करो कि जो हमारा temperature है एटमॉस्फेयर का वो आहिस्ता आहिस्ता जो वो डिक्रीज़ हो रहा है, यानी कि सर्दियाँ आ रही हैं। तो अब डिक्रीज़ होते होते वो टेन डिग्री सेल्सियस तक जो है वो पहुँच गया है और अभी भी डिक्रीज़ होता जा रहा है, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता करते करते नीचे की तरफ जा रहा है। और एक चीज़ जो जहन में रखनी है वो ये रखनी है कि जो anomalous expansion है वाटर की वो सिर्फ़ और सिर्फ ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से लेकर फोर डिग्री सेल्सियस तक होती है, यानी कि ये वो temperature की रेंज है जिसके ऊपर ये आ, ये वाला जो एबनॉर्मल बिहेवियर है वो शो करता है। बाकी जितना भी temperature है, बाकी जितने भी temperature है उन सब के ऊपर वो नॉर्मली बिहेव करता है। नॉर्मली बिहेव करने का मतलब कि अगर temperature डिक्रीज़ करोगे तो वो हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट होगा, और temperature इंक्रीज़ करोगे यानी कि heat दोगे तो वो एक्सपेंड होगा। सिर्फ ये वाला जो temperature है इसके ऊपर वो एबनॉर्मली बिहेव करेगा, यानी कि अपोजिट हो जाएगा, अगेंस्ट हो जाएगा हमारी नॉर्मल वाली सिचुएशन से। तो अब इसका temperature जो है वो डिक्रीज़ हो रहा है इस लेक का। और अगर यहाँ पे हम लोग देखें तो जो कांटेक्ट में एटमॉस्फेयर के साथ, यानी कि जो ओपन है एटमॉस्फेयर के, वो ये ऊपर वाली लेयर है, ये थोड़ी सी जो हमारे पास ऊपर वाली लेयर होगी पानी की, ये एटमॉस्फेयर के ओपन होगी, यानी कि जो एटमॉस्फेयर का इफेक्ट होगा या फिर जो temperature का इफेक्ट होगा वो सबसे पहले ये वाली लेयर के ऊपर आएगा। temperature अगर डिक्रीज़ हो रहा है तो जो इफेक्ट है वो सबसे पहले इस वाली लेयर के ऊपर पड़ेगा, क्योंकि यही ओपन है एटमॉस्फेयर के। तो फ़र्ज़ करो कि temperature जो है वो आहिस्ता आहिस्ता चेंज होते होते जो है वो नीचे की तरफ जा रहा है और डिक्रीज़ हो रहा है। और temperature के डिक्रीज़ होने से, चूँकि ये नॉर्मल हमारे पास temperature है, इसके ऊपर पानी नॉर्मली बिहेव करता है, तो temperature के डिक्रीज़ होने से क्या होगा कि जो हमारे पास वाटर है वो कॉन्ट्रैक्ट होगा। वाटर के कॉन्ट्रैक्ट होने का मतलब क्या कि जो वॉल्यूम है वो डिक्रीज़ होगा। कॉन्ट्रैक्ट होने का मतलब क्या कि जो वाटर का वॉल्यूम है वो डिक्रीज़ होगा, और वॉल्यूम के डिक्रीज़ होने का मतलब क्या कि जो हमारे पास डेंसिटी है वो इंक्रीज़ होगी, क्योंकि हमने जो इसका रिलेशन देखा था वो क्या देखा था कि रॉ जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वी के, डेंसिटी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है हमारे पास वॉल्यूम के। अगर वॉल्यूम डिक्रीज़ हो रहा है, वॉल्यूम की वैल्यू कम हो रही है, तो डेंसिटी की वैल्यू जो है वो इंक्रीज़ होगी, और डेंसिटी की वैल्यू इंक्रीज़ होने का मतलब कि जो चीज़ है वो डेंस हो जाएगी, वो भारी हो जाएगी। तो चेंज फ़र्ज़ करो कि अगर 10 डिग्री सेल्सियस से 9 डिग्री सेल्सियस तक temperature पहुंच गया, तो सबसे पहले जो इस इफ़ेक्ट को बेयर करेगी, सबसे पहले जो इस इफ़ेक्ट को, आ, हमारे पास फेस करेगी वो ये वाली लेयर होगी पानी की। और ये वाली लेयर जब इस वाले चेंज को बेयर करेगी तो temperature डिक्रीज़ हुआ है, और temperature डिक्रीज़ होने से इस वाली लेयर का हमारे पास वॉल्यूम भी डिक्रीज़ हो जाएगा, और वॉल्यूम डिक्रीज़ होने का मतलब क्या कि इसकी डेंसिटी इंक्रीज़ हो जाएगी, इसकी डेंसिटी अब इंक्रीज़ हो गई है। जबकि जो ये नीचे हमारे पास, आ, लेयर मौजूद है या फिर नीचे जितने का जितना पानी मौजूद है उसकी डेंसिटी जो है वो सेम है, यानी कि जितनी पहले थी अब उतनी है, क्योंकि इसके ऊपर अभी तक कोई इफेक्ट नहीं आया एटमॉस्फेयर से, ये नीचे थी इसलिए। तो इसका मतलब क्या है कि इसकी जो डेंसिटी है वो ऊपर वाली लेयर के मुकाबले में कम है, यानी कि पहले जितनी थी उतनी ही है, और ऊपर वाली लेयर की डेंसिटी क्या हुई, अब इंक्रीज़ हो गई। और ऊपर वाली की डेंसिटी अगर इंक्रीज़ हो गई तो इसका मतलब कि ये नीचे वाली जो हमारे पास पानी मौजूद है इससे भारी हो गया है, और भारी चीज़ जो नीचे चली जाती है, ये कॉमन सी चीज़ है। तो अब क्या होगा कि ये वाली जो लेयर है ये पूरी की पूरी नीचे आ जाएगी और बॉटम में आके जमा हो जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी, नीचे आ जाएगी। और क्या होगा कि यहाँ पे नई लेयर आ जाएगी, नई लेयर आ जाएगी जो कि ये वाली डेंसिटी की थी, आ, ये वही इंक्रीज़ हुई वाली लेयर है जो ऊपर थी वो अब नीचे आ गई है, और ऊपर जो है वो अब हमारे पास नई लेयर इसके साथ कांटेक्ट में है, इसकी डेंसिटी डिक्रीज़ हुई हुई थी। तो अब ये भी इसी एटमॉस्फेयर के चेंज को फेस करेगी, यानी कि जो temperature का चेंज आया आ, उसको फेस करेगी, और इसकी डेंसिटी भी जो है वो यहाँ पे हमारे पास इंक्रीज़ हो जाएगी, और फिर ये भी नीचे आ जाएगी, और जो बाकी हमारे पास, आ, लेयर बची हुई है यानी कि ये भी नीचे आ जाएगी इस तरह से, और जो बाकी लेयर बची हुई है ये ऊपर चली जाएगी, और इस तरह की रेगुलेशन जो है हमारे पास चलना शुरू हो जाएगी। यानी कि इसी तरह से पानी के अंदर temperature या फिर, आ, जो हमारे पास चेंजेस आती हैं वो इस तरह से आती हैं। पानी जो ठंडा होता है वो इस तरह से होता है कि सबसे पहले जो हमारे पास ऊपर वाली लेयर होती है वो डेंस होती है, वो नीचे आती है, फिर नई लेयर ऊपर जाती है, वो डेंस होकर नीचे आती है, फिर नहीं जाती है। और जिस तरह करते करते, आ, इसी तरह करते करते सारी की सारी लेयर जब तक एक जैसी डेंसिटी के ऊपर यानी कि एक जैसे temperature के ऊपर नहीं पहुंच जाती, आ, ये जो रेगुलेशन है ये चलती रहती है। और फ़र्ज़ करो कि अब जो है वो temperature कम होते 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 जो है वो 4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया।
4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। और फ़र्ज़ करो कि जो नीचे वाला है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लेयर थी, ये वाली जो लेयर है, इसका temperature अभी 5 डिग्री सेल्सियस है, 5 डिग्री सेल्सियस है। तो क्या होगा, सबसे पहले तो हमारे पास जो ये वाली लेयर है इसका temperature गिरेगा, चूँकि इसका भी 5 डिग्री सेल्सियस है temperature. जब ये एटमॉस्फेयर के ऊपर हमारे पास temperature 4 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाएगा तो एटमॉस्फेयर जो है इस वाली लेयर को अफेक्ट करेगा और इस वाली लेयर का temperature जो है वो डिक्रीज़ होके फ़र्ज़ करो कि अब 4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। 4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचा तो क्या होगा कि इसकी जो हमारे पास डेंसिटी है वो इंक्रीज़ हो जाएगी और डेंसिटी इंक्रीज़ होने के बाद क्या होगा कि ये वाली लेयर अब बॉटम के अंदर चली जाएगी, ये वाली लेयर अब बॉटम के अंदर चली जाएगी और इसका temperature जो है वो वही 4 डिग्री सेल्सियस है जो एटमॉस्फेयर का था, क्योंकि ये एटमॉस्फेयर के साथ जो है वो ओपन थी तो इसलिए इसने जो चेंज था वो बेयर किया और नीचे आ गई, डेंस होके नीचे आ गई। अब इसकी जो हमारे पास डेंसिटी है वो इंक्रीज़ है और इसका जो temperature है वो हमारे पास 4 डिग्री सेल्सियस है और नई लेयर जो है वो ऊपर चली जाएगी इसी temperature को गेन करने के लिए या फिर इसी temperature का जो चेंज आया उसको हासिल करने के लिए। अब यहाँ पे नई लेयर है जिसका temperature जो था वो 5 डिग्री सेल्सियस था और यहाँ पे जो है वो वही हमारे पास लेयर मौजूद है जिसका temperature 5 डिग्री सेल्सियस है और डेंसिटी इसके मुकाबले में जो है वो कम है। ऊपर जो लेयर है वो हमारे पास कौन सी है, अब नई लेयर आ गई, यानी कि इसी वाले पानी की जो है वो नई लेयर ऊपर चली गई। अब क्या होगा कि इसका temperature भी डिक्रीज़ होगी, 5 डिग्री सेल्सियस से 4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएगा और इसकी भी जो डेंसिटी है हमारे पास वो इंक्रीज़ हो जाएगी और ये भी इसी तरह से नीचे आ जाएगी और नीचे आके बॉटम के ऊपर बैठ जाएगी। और इसी तरह करते करते ये जो हमारे पास सारे का सारा पानी है, इस पूरे के पूरे पानी का temperature 4 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। इसी तरह रेगुलेशन होते होते, यानी कि लेयर्स बाय लेयर्स ऊपर से नीचे फिर यूँ करते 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 जो है पूरे के पूरे वाटर का temperature है वो 4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएगा। और अब असल कहानी शुरू होगी जो कि हमने anomalous expansion के अंदर पढ़ी थी। Anomalous expansion के अंदर हमने क्या पढ़ा था कि 4 डिग्री सेल्सियस से लेकर 0 डिग्री सेल्सियस तक जब हम temperature को गिरा रहे होते हैं पानी के, तो बजाय कॉन्ट्रैक्शन के ये क्या करता है कि एक्सपेंड हो जाता है। और एक्सपेंड होने का मतलब हमने पीछे क्या देखा था, एक्सपेंड होने का मतलब कि वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है, वॉल्यूम डिक्रीज़ नहीं बल्कि इंक्रीज़ हो रहा है। और वॉल्यूम के इंक्रीज़ होने का मतलब क्या कि जो हमारे पास डेंसिटी है वो डिक्रीज़ हो रही है, क्योंकि ये इन्वर्स रिलेशन में है। अगर आप वॉल्यूम को जो बढ़ाओगे तो क्या होगा कि डेंसिटी जो है वो खुद ब खुद कम होगी। तो अब फ़र्ज़ करो कि 4 डिग्री सेल्सियस से temperature कम होते होते जो है वो 0 डिग्री सेल्सियस तक जा रहा है।
4 डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस तक जो है वो चेंज आ रहा है temperature के अंदर, यानी कि ये इन प्रोसेस है, आहिस्ता आहिस्ता करते करते चेंज हो रहा है। अब अगर यहाँ पे देखें तो ये जो हमारे पास पूरे का पूरा पानी है, इस पूरे के पूरे पानी का temperature जो है वो 4 डिग्री सेल्सियस है, सारे के सारे पानी का temperature 4 डिग्री सेल्सियस है। और ये जो सबसे ऊपर वाली लेयर है, सिर्फ ये हमारे पास कांटेक्ट में है, यानी कि ओपन है एटमॉस्फेयर के, तो सबसे पहले जो इफेक्ट आएगा यानी कि जो चेंज आएगा temperature का वो इस वाली लेयर के ऊपर आएगा। तो पूरे के पूरी लेयर का temperature 4 डिग्री सेल्सियस था और फ़र्ज़ करो कि अब जो है वो 3 डिग्री सेल्सियस तक पानी पहुंच गया, और 3 डिग्री सेल्सियस तक जब पानी पहुंचेगा तो क्या होगा, यहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज़ हो जाएगा, anomalous expansion होगी, बजाय कॉन्ट्रैक्शन के अब एक्सपेंशन होगी। और एक्सपेंशन का मतलब क्या कि वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है, और वॉल्यूम के इंक्रीज़ होने का मतलब क्या कि जो हमारे पास डेंसिटी है वो डिक्रीज़ हो रही है, यानी कि यहाँ पे इसकी डेंसिटी डिक्रीज़ हो जाएगी, जबकि जो नीचे हमारे पास पानी मौजूद है इसकी डेंसिटी इसके मुकाबले में ज़्यादा होगी। डेंसिटी ज़्यादा होने का मतलब क्या कि जो ये वाला पूरे का पूरा पोर्शन है ये भारी है और ये वाला जो पोर्शन है ये हल्का है, और हल्की चीज़ जो है वो ऊपर रहती है, पानी के ऊपर रहती है। तो अब क्या होगा कि ये जो लेयर है बजाय नीचे आने के पानी के ऊपर ही रहेगी और ऊपर ही जमा होना स्टार्ट हो जाएगी। और पानी के सबसे ऊपर जाने से क्या होगा कि temperature जो है आहिस्ता आहिस्ता करते करते जो है ज़ीरो तक पहुंच रहा है, तो ये ऊपर ही रहेगी और यही सिर्फ फेस करती रहेगी हमारे एटमॉस्फेयर को। तो क्या होगा कि जब ज़ीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर पानी पहुंच जाएगा तो जो हमारे पास बर्फ़ है, हमें पता है कि ज़ीरो डिग्री सेल्सियस एक ऐसा temperature है जिसके ऊपर पानी फ्रीज़ होना स्टार्ट हो जाता है। तो क्या होगा कि पानी फ्रीज़ होना बिल्कुल ऊपर से स्टार्ट होगा, यहाँ से बर्फ़ ऊपर से बनना स्टार्ट होगी और करते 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 जैसे जैसे temperature जो है वो इंक्रीज़ होता जाएगा कि ऊपर वाली जो लेयर है वो बर्फ़ बन जाएगी। तो ये वाली जो हमारे पास पूरी की पूरी लेयर है ये बर्फ़ बन जाएगी और इसका temperature जो है वो हमारे पास ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक होगा, जबकि जो नीचे पूरे का पूरा हमारे पास पानी होगा इसका temperature 4 डिग्री सेल्सियस होगा। और ये जो चीज़ है ये आप लोगों ने देखी होगी अगर आप लोग नॉर्दर्न एरियाज़ गए हों और वहाँ पे जो लेक्स होती हैं यानी कि जो झीलें होती हैं सर्दियों के अंदर देखी हों तो उनका जो ऊपर वाला सरफेस होता है, लेक्स की जो ऊपर वाली पूरी की पूरी लेयर होती है वो बर्फ़ बनी हुई होती है। अगर आप इसको तोड़ो तो अंदर से सारे का सारा पानी निकलेगा। और ये चीज़ें जो है ये कार्टून्स के अंदर भी और फिल्म्स के अंदर भी जो देखी होंगी आपने कि जितनी भी लेक्स होती हैं या फिर अगर कोई भी ऐसी जगह जहाँ पे पानी जमा हुआ हो और सर्दियाँ आ जाए यानी कि temperature गिर जाए तो क्या होता है कि बर्फ़ जो है वो बिल्कुल ऊपर से बनना स्टार्ट होती है, यानी कि ऊपर वाली जो लेयर होती है पूरी की पूरी वो बर्फ़ बनी हुई होती है, जबकि अंदर जो होता है सारे का सारा हमारे पास पानी मौजूद होता है। और इसी के साथ साथ हमें जो दो हमने सवाल किए थे शुरू में, आ, जो scientific questions थे, आ, उसके अंदर जो दूसरा था कि आइस जो होती है उसकी डेंसिटी हमारे पास कम क्यों होती है और जो लिक्विड होता है इसकी डेंसिटी ज़्यादा क्यों होती है, तो उसके पीछे यही anomalous expansion है। और हमें पता है कि आइस फॉर्म होना जो स्टार्ट होती है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर होती है। और anomalous expansion के अंदर क्या होता है कि जब फोर डिग्री सेल्सियस से temperature गिर के ज़ीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर आ रहा होता है तो बजाय कॉन्ट्रैक्शन के वाटर जो है वो एक्सपेंड करता है। एक्सपेंड होने का जो मतलब है वो वॉल्यूम इंक्रीज़ होना है, और वॉल्यूम के इंक्रीज़ होने का मतलब है कि जो डेंसिटी है हमारी वो डिक्रीज़ होगी। तो यही वजह है कि जो हमारे पास आइस होती है उसकी डेंसिटी कम होती है बनिस्बत पानी के, यानी कि लिक्विड के, यानी कि लिक्विड की जो डेंसिटी होती है हमारे पास वो ज़्यादा होती है और जो आइस की डेंसिटी होती है वो कम होती है। और इसका जो reason है वो ये anomalous expansion है, यानी कि इसकी वजह से आइस की डेंसिटी जो है वो कम होती है और जो हमारे पास लिक्विड होता है इसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है। और जो दूसरा हमारे पास scientific reason था या scientific क्वेश्चन था जो पेपर्स के अंदर भी पूछा जाता है कि कैसे एक्वेटिक एनिमल सर्वाइव कर जाते हैं एक्सट्रीमली कोल्ड वेदर्स के अंदर, तो उसका भी जवाब जो है वो हमें यहाँ पे मिल तो गया है, लेकिन हम उसके जो इफ़ेक्ट्स हैं उनके अंदर उसकी प्रॉपर वर्डिंग मिलेगी, क्योंकि उसका जो पहला इफेक्ट है वो वही एक्वेटिक एनिमल्स के ऊपर है। तो ये चीज़ जो है वो आपने अभी फ़िलहाल जहन में रखनी है। हम बढ़ते हैं इसके इफ़ेक्ट्स की तरफ, और उसका जो पहला इफ़ेक्ट है वो हमारे पहले वाले क्वेश्चन का जवाब देगा कि एक्वेटिक एनिमल्स जो हैं वो किस तरह से सर्वाइव करते हैं, और उस इफ़ेक्ट के साथ दो इफ़ेक्ट्स इसके और हैं जिनको हम लोग स्टडी करेंगे। तो बढ़ते हैं anomalous expansion के इफ़ेक्ट्स के ऊपर। तो इनके इफ़ेक्ट्स के अंदर जो सबसे पहला इफ़ेक्ट है वो वही एक्वेटिक एनिमल्स वाला है, जो कि कुछ इस तरह से है कि in cold of the rocks. जी, तो ये हमारे पास इसके तीन इफ़ेक्ट्स हैं anomalous expansion की जो हमें एटमॉस्फेयर के अंदर नज़र आते हैं। और इनमें से जो सबसे पहला इफ़ेक्ट है वो वही एक्वेटिक एनिमल्स के ऊपर है कि in cold areas where temperature falls below zero degree Celsius, कि हमारे पास कोल्ड एरियाज़ के अंदर जहाँ पे मौसम जो है वो काफ़ी ज़्यादा सर्द होता है और temperature जो है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से भी नीचे गिर रहा होता है, the surface of सी और lakes are covered with ice. तो क्या होता है कि जो हमारे पास सी होते हैं या फिर लेक्स होती हैं उनकी सरफेस आइस से कवर्ड हो जाती है। जैसे कि हमने पिछली ही एग्जांपल के अंदर देखा कि जब temperature जो है वो फोर डिग्री सेल्सियस से गिर के ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक आ रहा होता है तो क्या होता है कि जो हमारे पास ऊपर उसकी लेयर होती है, ऊपर वाली, सबसे ऊपर वाली, वो आइस से कवर हो जाती है, यानी कि आइस सबसे ऊपर आके जो है वो फॉर्म होना स्टार्ट हो जाती है। But more denser water settles down in the bottom. और ये वाली जो बात है ये भी हमने उसके अंदर देखी कि आइस जो है वो ऊपर वाली सरफेस के ऊपर फॉर्म होना स्टार्ट होती है, जबकि नीचे जो है वो हमारे पास वही पानी जो कि मोर डेंस होता है वो नीचे मौजूद होता है बॉटम के अंदर। Because of this fishes and other aquatic animals, और इसी की वजह से कि सरफेस के ऊपर जो है वो आइस फॉर्म हो जाती है या फिर कवर हो जाती है और नीचे जो है वो पानी मौजूद होता है। हमारे पास जो फिशेज़ होती हैं, मछलियाँ होती हैं और जो दूसरे एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, यानी कि दूसरे जो पानी के अंदर रहने वाले जो जानदार होते हैं, कैन सर्वाइव, वो सर्वाइव कर सकते हैं even during extreme cold weathers. यहाँ तक कि अगर जो हमारे पास मौसम है वो एक्सट्रीमली कोल्ड भी चला जाए तब भी वो उसके अंदर सर्वाइव कर जाते हैं। कैसे कि ऊपर जो है वो कवर हो जाती है बर्फ़ और नीचे जो है वो पानी मौजूद होता है और पानी के अंदर जो है वो ज़िंदा रह सकते हैं हमारे पास एक्वेटिक एनिमल्स। तो ये हमारे पास जो था वो दूसरा आंसर था उस क्वेश्चन का, सबसे पहले वाले, कि कैसे aquatic animals extremely cold weathers के अंदर सर्वाइव कर सकते हैं। तो उसके पीछे भी जो हमारे पास आंसर था, जो जवाब था, वो यही anomalous expansion था। इसी anomalous expansion की ही वजह से ये पॉसिबल हुआ कि जो हमारे पास आइस थी वो ऊपर वाली लेयर के ऊपर फॉर्म हुई और जबकि नीचे जो है वो हमें पानी एज it is मिल गया और उसके अंदर जो है वो फिशेज़ और अदर एक्वेटिक एनिमल्स जो है वो आसानी से सर्वाइव कर सकते हैं। तो ये इसका पहला इफेक्ट है हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर। और इसी तरह एक और जो दूसरा इफेक्ट है वो भी आप लोगों ने जो वो देखा होगा कि इन विंटर सीजन्स, सर्दियों के मौसम में the water supply pipes open to the atmosphere, कि जो हमारे पास वाटर सप्लाई पाइप्स होते हैं जो एटमॉस्फेयर के ओपन होते हैं, यानी कि डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में होते हैं वाटर सप्लाई पाइप एटमॉस्फेयर के, ऑफन बर्स्ट, वो अक्सर जो है वो फट जाते हैं। क्यों? When temperature goes below 4 degree Celsius, जब temperature जो है वो 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाता है। तो आप अगर ऐसे इलाके में कभी गए हों जिसके अंदर temperature जो है वो 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे नीचे जा रहा होता है, तो आपने अक्सर वहाँ पे देखा होगा कि जो हमारे पास वाटर सप्लाई पाइप्स होते हैं जो एटमॉस्फेयर के ओपन होते हैं, यानी कि ओपन डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में होते हैं एटमॉस्फेयर के, तो क्या होता है कि जब temperature 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे जाता है तो वो अक्सर फट जाते हैं, बर्स्ट हो जाते हैं। क्यों? Because water expands on falling below the 4 degree Celsius, क्योंकि हमें पता है कि वाटर जब 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे जाता है तो बजाय कॉन्ट्रैक्शन के वो एक्सपेंड कर रहा होता है, तो एक्सपेंशन के लिए उसको ज़्यादा जगह चाहिए। और ये जो हमारे पास पाइप है इसके अंदर फ़र्ज़ करो कि पानी जो है वो इस तरह से मूव कर रहा है, वाटर सप्लाई पाइप है और पानी जो है इसके अंदर मूव कर रहा है। अब temperature जो है वो 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे की तरफ आ रहा है। temperature अगर 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे की तरफ आएगा तो ये जो हमारे पास पानी है ये एक्सपेंड होने की कोशिश करेगा, यानी कि एक्सपेंड होगा। और एक्सपेंड होने का मतलब क्या है कि ये ज़्यादा प्रेशर लगाएगा इस पाइप के ऊपर, और प्रेशर ज़्यादा लगाने से क्या होगा कि ये पाइप जो है फट जाएगा। तो ये वाले केसेस भी होते हैं। आ, अगर आप लोग ऐसे एरियाज़ के अंदर गए हो जहाँ पे temperature जो है वो 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे की तरफ जा रहा होता है, तो कभी-कभार ऐसा भी देखने को मिलता है कि जो हमारे पास वाटर सप्लाई पाइप्स होते हैं ये फट जाते हैं। तो उसके पीछे भी जो reason है वो यही anomalous expansion का है, या फिर इसका ही इफेक्ट है एक। इसी तरह जो हमारे पास तीसरा और आखिरी reason है वो इस तरह से है कि ड्यूरिंग रेनी सीजन्स, बारिशों के मौसम के अंदर a lot of water sweeps through the numerous cracks and fissure in rocks, कि जो हमारे पास काफ़ी ज़्यादा पानी होता है बारिश की वजह से, क्योंकि बारिशें जो है वो हमारे पास हो रही होती हैं, तो जो रॉक्स होते हैं यानी कि जो माउंटेन्स वगैरह होते हैं उनके अंदर जो छोटे-छोटे क्रैक्स होते हैं और जो फिशर्स होते हैं यानी कि छोटी-छोटी नालियाँ बनी हुई होती हैं, उनकी मदद से पानी जो है वो उन, उनके अंदर चला जाता है, हाँ, यानी कि रॉक्स के अंदर चला जाता है। ये फ़र्ज़ करो कि हमारे पास जो है वो माउंटेन्स हैं और इनके अंदर जो है वो छोटे-छोटे क्रैक्स हैं और छोटी-छोटी जो है नालियाँ बनी हुई हैं इस तरह से। तो क्या होगा कि पानी, बहुत सारा पानी जो है वो स्वीप होता हुआ इन नालियों के अंदर जो जमा हो जाता है या फिर इन रॉक्स के अंदर जो जमा हो जाता है। फिर इन विंटर जब सर्दियाँ आती हैं तो ये पानी जो है वो वहीं पे जमा हुआ होता है इन क्रैक्स के अंदर या फिर इन फिशर्स के अंदर। और जमा होने के बाद क्या होता है कि जब हमारे पास सर्दियाँ आती हैं तो temperature गिरता है, फॉल्स बिलो 4 डिग्री सेल्सियस। तो सर्दियों के अंदर जब temperature 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे नीचे जाता है तो क्या होता है कि जो वो पानी होता है जो अब उन रॉक्स के अंदर जमा हो गया है या उन रॉक्स के अंदर चला गया है, इन क्रैक्स के ज़रिए से या फिर इन फिशर्स के ज़रिए से, नालियों के ज़रिए से, तो क्या होगा कि वो एक्सपेंड होगा, यानी कि एक्सपेंड होने की कोशिश करेगा। क्यों? क्योंकि temperature जो है वो फॉल कर रहा है, 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे की तरफ जा रहा है, तो रॉक्स के अंदर जो पानी जमा हो गया है अब वो एक्सपेंड करने की कोशिश करेगा and develops a high pressure, और प्रेशर लगाएगा उस रॉक के ऊपर, क्योंकि रॉक के अंदर पानी मौजूद है और temperature जो है वो हमारे पास 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे की तरफ जा रहा है, और 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे की तरफ जाएगा तो एक्सपेंड करेगा, और एक्सपेंशन से क्या होगा कि एक हाई प्रेशर लगाएगा उस रॉक के ऊपर, और इसका नतीजा क्या होगा, this results in the breaking of the rock. इसकी वजह से जो है वो हमारे पास वो रॉक फट जाएगी। तो इसलिए हमारे पास सर्दियों के अंदर जो लैंड स्लाइडिंग होती है, यानी कि पत्थर जो है वो टूट टूट के नीचे आके गिर रहे होते हैं पहाड़ों के, या फिर जो हम लोग अक्सर देखते हैं कि रॉक जो है वो फट जाती हैं, तो उसके पीछे भी जो reason होता है वो यही होता है anomalous expansion का, कि, आ, रेनी सीजन के अंदर पानी जो है वो क्रैक्स के ज़रिए से या फिशर्स के ज़रिए से उन रॉक्स के अंदर जमा हो जाता है, और जब हमारे पास सर्दियाँ आती हैं और temperature गिरता है 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे जाता है, तो क्या होता है कि वही पानी, आ, जो है वो एक्सपेंड होने की कोशिश करता है और हाई प्रेशर डेवलप करता है उस रॉक के ऊपर, और इसी वजह से या फिर इसका जो रिज़ल्ट निकलता है हमारे पास वो ब्रेकिंग ऑफ the rock होता है, यानी कि जो रॉक है हमारे पास वो फटने या फिर टूटने लग जाती हैं, और इसी तरह जो है वो हमारे पास टूट टूट के नीचे आ रही होती हैं। जी, तो ये था हमारा आज का टॉपिक जिसके अंदर हमने anomalous expansion of water को काफ़ी डिटेल के अंदर डिस्कस किया। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन, फिर उसके बाद होप्स एक्सपेरिमेंट से मिलता जुलता एक यहाँ पे हमने केस देखा, एक एग्जांपल को जो है वो स्टडी किया, और सबसे आखिर में इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर, आ, उनको भी हमने देख लिया। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।